हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जीएस की फुल प्रिपरेशन कराते हैं जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है, जैसे SSC, bank, railway, defence, police, Delhi police, RO ARO, PCS के प्री एग्जाम्स और अन्य सारे वन डे एग्जाम्स जिसमें भी जीएस पूछी जाती है दोस्तों, उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। हम लोग दोस्तों जीएस का एक सेपरेट बैच चला रहे हैं, उसके बाद दोस्तों एक RO/ARO का प्रैक्टिस सेट भी चला रहे हैं दोस्तों। दोस्तों जो जीएस में हम लोग जो टॉपिक्स कवर कर रहे हैं उसके जो हम लोग टॉपिक्स के बाद जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और वन लाइनर क्वेश्चंस हैं दोस्तों, वो भी RO/ARO या कोई भी अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग उसको भी जाके जरूर देखिए। हालांकि दोस्तों उसमें जो एमसीक्यूज और वन लाइनर कराई है उसकी जो प्लेलिस्ट बनाई है उसको RO/ARO में भी ऐड कर दिया है और उसको पॉलिटी के सेक्शन में भी ऐड कर दिया। दोस्तों क्वेश्चन आंसर लगाना बहुत जरूरी है और मानिए बात को, एग्जाम में आपको क्वेश्चन आंसर ही सिलेक्शन दिलाएगा दोस्तों, जितना आप क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस सेट लगाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर RO/ARO का प्रैक्टिस सेट भी लगा रहे हैं। तो दोस्तों अब हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, उद्यम का विलोम शब्द हमको छांटना। उद्यम, उद्यम का विलोम दोस्तों आलस्य होता है। और दोस्तों जो पहला है अधम, अधम का श्रेष्ठ होता है, अधम का मतलब नीच होता है, तो अधम का विलोम क्या हो जाएगा? श्रेष्ठ हो जाता है दोस्तों। इधर अक्षम का मतलब क्या होता है? अक्षम का मतलब जो अक्षम हो, जो किसी कार्य को करने में क्षमतावान ना हो, तो इसका क्या हो जाएगा? सक्षम हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और ये जो निष्काम है दोस्तों, निष्काम निष्काम का मतलब होता है बिना फल प्राप्त की इच्छा किए हुए अपने कार्य को करना, इसका क्या हो जाएगा विलोम? सकाम हो जाएगा दोस्तों। जैसे निष्काम में हम लोग भगवत गीता देखते हैं, भगवत गीता का जो सैंतालीसवां श्लोक है उसमें क्या लिखा है? कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भूर्मा ते संगोस्त्वा कर्मणि। इस श्लोक में क्या कहा गया है कि हमको अपने फल की प्राप्ति की इच्छा किए बिना ही अपने कार्यों को करना है दोस्तों। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने कर्म के प्रति अनासक्त भाव रखें। कर्म के प्रति आसक्त होना है हमको, मतलब कर्म करने की चाह रखनी है, लेकिन कर्म करने के बाद जो हमको फल मिलेगा उसकी चाह नहीं रखनी, ठीक है दोस्तों। तो ये है, तो निष्काम का क्या उल्टा हो जाएगा? सकाम हो जाएगा दोस्तों, ठीक। ये ध्यान, ये ध्यान देना। उल्लास का विलोम क्या हो जाता है? नैराश्य हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। और इसका और उद्यम का क्या हो जाता है दोस्तों? आलस्य था दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। हर्ष का विलोम विषाद हो जाता है। और दोस्तों जो तिक्त होता है, तिक्त का विलोम मधुर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है, ठीक। अब इसमें दोस्तों असत्य युग्म छांटना है, विलोम की दृष्टि से असत्य युग्म छांटना है। आरोह अवरोध, अर्जन का व्ययन होता है, सही बात है ये तो। ऐहिक का पारलौकिक होता है, ऐहिक मतलब इस लोक में। जारज, ये असत्य युग में जारज का जालिम नहीं होता दोस्तों, जारज का औरस होता है। तो दोस्तों असत्य छांटना है तो डी सही हो जाएगा इसमें। जारज का मतलब क्या होता है? एक पति से उत्पन्न पुत्र होता है, एक उपपति से उत्पन्न पुत्र होता है। जो दोस्तों पति से उत्पन्न पुत्र होता है उसे औरस कहते हैं, मतलब उस पुत्र को औरस कहते हैं। और जो उपपति से उत्पन्न पुत्र होता है उसे जारज कहते हैं दोस्तों। तो जारज का उल्टा क्या होता है? औरस होता है। बाकी सभी विलोम इसमें सुमेलित हैं। अब अगला क्वेश्चन आ जाता है, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। अधिकारियों ने कागजात का पर्यवेक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात का परीक्षण किया, अधिकारियों ने कागजात की जांच की और अधिकारियों ने कागजात का सर्वेक्षण किया। तो दोस्तों इसमें अधिकारियों ने कागजात की जांच की, दोस्तों सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी चयन करना, तो दोस्तों शुद्ध वर्तनी इसमें मृत्युंजय होता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द क्या है? उच्च श्रृंखल होता है, देख दोस्तों डी ऑप्शन होगा, ठीक है, उच्च श्रृंखल होता है, ठीक। जो पहले कभी ना हुआ हो उसको क्या कहते हैं? अभूतपूर्व कहते हैं उसको, ठीक है दोस्तों। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा। कार्य को नए ढंग से करने वाला क्या कहलाता है? नवीनीकरण दोस्तों कहलाता है, ठीक है। कार्य को नए ढंग से करने की जो पद्धति होती है उसको करण, जहां करण शब्द आ जाएगा वहां समझ लीजिए क्रिया आ जाएगा, करण मतलब प्रक्रिया होती है, ठीक है। तो नवीनीकरण, कार्य करने के नए ढंग की पद्धति को नवीनीकरण कहते हैं दोस्तों, ठीक है। वह नायिका जो अपने पति के परदेश में होने के कारण दुखी हो दोस्तों, वह नायिका जो अपने पति के परदेश में रहने के कारण दुखी हो उसको वियोगिनी कहते हैं दोस्तों, है कि नहीं? वियोगिनी, जैसे हम लोग सूरदास की सूरसारावली में देखते हैं, भ्रमर गीत सागर में देखते हैं, गोपियों और कृष्ण के बीच में जो वियोग संबंध दिखाया गया उसमें, है कि नहीं? ये देखते हैं। जैसे जब कृष्ण जी जो है मथुरा चले जाते हैं तो गोपियां क्या कहती हैं? निस्दिन बरसत नयन हमारे, सदा रहस पावत ऋतु हम पर, जब ते श्याम सिधारे, है कि नहीं दोस्तों? तो हालांकि वहां यहाँ पर पति की बात की गई है, तो जो नायिका अपने पति के परदेश में रहने के कारण दुखी होती है वो वियोगिनी कहलाती है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। कंधा शब्द का तत्सम दोस्तों क्या है? कंधा का तत्सम स्कंद होता है दोस्तों, ठीक है। कुक्षी, कुक्ष का मतलब कुक्षी तत्सम शब्द है, कुक्षी का तद्भव दोस्तों कोख होता है, कोख होता है ना। स्कंध भार का दोस्तों कहार हो जाता है, स्कंध भार तत्सम शब्द है और इसका तद्भव कहार हो जाएगा। और क्रोश का दोस्तों जैसे हम लोग कहते हैं ना चार कोस दूर, तो क्रोश का कोस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान देना है। अब तत्सम शब्द इसमें से कौन सा है? नीम, निद्रा, नींबू, नून। निद्रा शब्द दोस्तों तत्सम है, ठीक है। नीम का क्या होता है तत्सम? नीम का निम्ब होता है, और नींबू का, नींबू का निम्बक, और नून का हम लोग पढ़ते हैं लवण, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन करना। तत्सम नापित, नाक, धान, पीपल। इसमें दोस्तों जो नापित है, नापित का तद्भव होता है वो नाई होता है, ठीक है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और नाक का नक्र होता है तत्सम, ठीक है। धान का तत्सम धान्य, और पीपल का तत्सम पिप्पल होता है, ठीक है, ये ध्यान देना है। महेश की कार पुरानी है, इस वाक्य में कार शब्द है, कार कैसी है? कार पुरानी है, तो पुरानी क्या है? पुरानी इसमें विशेषण, और विशेषण किसकी विशेषता बता रहा है? कार की। पुरानी जिसकी विशेषता बताता है वो विशेष होता है, मतलब विशेषण जिसकी विशेषता बताता है वो विशेष होता है। तो कार क्या है? विशेष हो जाएगा दोस्तों, ठीक है।
यह मकान मेरे भाई का है दोस्तों, रेखांकित पद में यह क्या है दोस्तों? इसको हमने पहले भी बताया है कि यह मकान, मकान क्या है दोस्तों? मकान क्या है? मकान संज्ञा है। तो संज्ञा के पहले यह वह जैसे हम लोग देखते हैं सर्वनाम लगता है नॉर्मल, लेकिन दोस्तों संज्ञा के जस्ट पहले सर्वनाम नहीं होता। संज्ञा के पहले जो आएगा वो उसकी विशेषता बताएगा तो वो विशेषण होता है, और इसमें विशेषण कैसा है? यह संकेत कर रहा है तो वो संकेतवाचक सार्वनामिक विशेषण हो जाता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। कभी संज्ञा और सर्वनाम, मतलब संज्ञा के पहले सर्वनाम नहीं आएगा, वो विशेषण के रूप में आएगा शब्द, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। चार गुना, चार गुना दोस्तों आवृत्ति बोधक है, ठीक है, आवृत्ति बोधक विशेषण है, है कि नहीं, गुना, ठीक। विभू का पर्यायवाची क्या है दोस्तों? सर्वव्यापक और नित्य होता है, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मस्तक का पर्यायवाची है? मस्तक लक्षण ललाट लालिमा ललाई, ललाट होता है दोस्तों, ललाट मतलब मस्तक हो गया दोस्तों। अठारहवां है पराग, पराग का पर्यायवाची क्या होता है? सुकुमार भारती फूल सुगंध होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। इसी के संबंध में जो है, जो कविवर बिहारी होते हैं वो बोलते हैं नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास ही काल, अली कली ही सौ बधो आगे कौन हवाल। जिन राजा के दरबार में बिहारी दरबारी कवि थे वो राजा कम उम्र की नायिका के प्रेम में आसक्त भाव में पड़े हुए थे दोस्तों। तो तमाम दरबारियों के समझाने के बावजूद राजा मान नहीं रहे थे। तो दोस्तों उन्हीं को समझाने के लिए कविवर बिहारी ने यह रचना, यह पंक्तियां लिखी। कहते हैं नहीं पराग, नहीं उसमें सुगंध है, नहीं मधुर मधु, ना ही तो उसमें अभी मधु आया है, नहीं विकास नहीं काल, मतलब अभी तो उसका विकास भी नहीं हुआ है, अभी तो वो अपने यौनावस्था को प्राप्त भी नहीं कर पाई है। लेकिन अली कली ही सौ बधो, अली का मतलब यहाँ राजा और अली का मतलब भौरा भी होता है दोस्तों, हम लोग पढ़ चुके हैं। अली कली ही सौ बधो, जब अभी से ही वो उस कली के प्रेम के पास में पड़ चुके हैं, अली कली ही सो बधो आगे कौन हवाल दोस्तों, तो आगे क्या हाल होगा राजा का, या आगे क्या हाल होगा इस साम्राज्य का दोस्तों। तो ये पंक्तियां उन्होंने राजा को समझाने के लिए लिखी थी। कविवर बिहारी को इसीलिए गागर में सागर भरने वाला कवि कहा जाता है। इसी दोहे के माध्यम से उन्होंने कई चीजें बताई, जैसे अली, अली का मतलब यहाँ पर राजा को भी संबोधित कर रहा है और अली का मतलब यहाँ पर भौरे को भी संबोधित कर रहा है। कली का मतलब दोस्तों यहाँ पर ऐसी युवती है जो अभी युवा अवस्था को प्राप्त नहीं कर पाई है, ऐसी किशोरावस्था युवती को संदर्भित कर रहा है। फूल का अभी शुरुआती स्टेज है, वो कली को संदर्भित कर रहा है। तो दोस्तों तो इसमें कई प्रकार की बातें कह दी गई हैं। तो दोस्तों अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, उथला। उथला शब्द का जो विलोम होता है दोस्तों गहरा होता है, ठीक है दोस्तों, ये दे, देख लेंगे। आवाहन, आवाहन का विलोम क्या होता है दोस्तों? आवाहन करना, आवाहन का मतलब किसी को बुलाना, उसका विलोम क्या होगा? विसर्जन करना दोस्तों। और दोस्तों इसमें समतल, समतल का दोस्तों उल्टा क्या हो जाएगा? खुरदुरा हो जाएगा। ऊंचा, ऊंचा का नीचा हो जाएगा और उत्थान का पतन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और इसमें विनश्वर का अविनश्वर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तिरोभाव का आविर्भाव हो जाएगा और विपद का सपद हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देंगे। अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, विलोम की दृष्टि से सही युग्म बताना है।
दिगंबर मतलब विलोम कौन सा सही है? दिगंबर वस्त्रहीन, दिगंबर का मतलब होता है जो दिक अंबर, दिक मतलब दिशा और अंबर मतलब कपड़ा, जिसका वस्त्र उसकी दिशाएं ही हो, मतलब नग्न अवस्था, तो वस्त्रहीन भी नग्न हो गया, तो ये तो होगा नहीं। लघु लंबा, रिक्त रंग, श्रेष्ठ अधम, इसमें दोस्तों डी हो जाएगा, श्रेष्ठ का अधम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। एक ही शब्द की वर्तनी चार तरह से लिखी गई है, यह शब्द का चयन कीजिए, तो इसमें सही कौन सा लिखा गया दोस्तों? ऊपर ही लिखित दोस्तों, इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। अब दोस्तों शुद्ध वर्तनी वाला शब्द देखना है, दधीच, याज्ञवल्क्य, निवृत्त, विधि। दोस्तों इसमें दधीच इसमें सही शब्द है, शुद्ध वर्तनी। याज्ञवल्क्य होता है दोस्तों, यहाँ ज्ञा पर बड़ा की मात्रा नहीं होगी और वा आधा ला और आधा क्या, ठीक है। और निवृत्त नहीं होता है, निवृत्त होता है, ना पर छोटी की मात्रा होगा, और विधिक नहीं होता है, विधिक होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। शुद्ध वाक्य चिन्हित करें तो उसके प्राण निकल गए, उसका प्राण निकल गया, उसका प्राण पखेरु उड़ गया, प्राण उसका खत्म हो गया, इसमें उसके प्राण निकल गए दोस्तों, ये हो जाएगा ए ऑप्शन। ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो, तत्काल रचना करने वाला दोस्तों आशु कवि कहलाता है, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दीजिए। जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हो तो आजानुबाहु कहते हैं दोस्तों, ठीक है, आजानुबाहु होता है, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और समबाहु मतलब जिसकी भुजाएं समान हो, विषमबाहु मतलब जिसकी भुजाएं असमान हो, और आपाद मस्तक का मतलब पैर से लेकर के सिर तक दोस्तों आपाद मस्तक होता है, ठीक है। प्राणदा के लिए उचित वाक्य क्या है? प्राणदा के लिए जीवन देने वाली दवा होती है, ठीक है दोस्तों, इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है कौन सा शब्द तद्भव है? उलूक, उलूक का मतलब उल्लू, उपालंभ तद्भव बताना है, उद्दालन उजाला, उजाला तद्भव हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, उजाला, उजाला का उज्जवल होता है दोस्तों, ठीक है। और उलूक, उल्लू का उल्लू होता है, उल्लू तत्सम है, इसका तद्भव उल्लू हो जाएगा। उपालंभ का उलाहना होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देंगे। और उद्यालन का क्या होता है? उबालना होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान दे लेंगे। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को पहचाना। तद्भव शब्द कौन सा? प्रस्तर, प्रस्तर का पत्थर होता है, प्रस्तर तो तत्सम है, तद्भव बताना। जमाई, जमात्र होता है इसका, ठीक है, तो यही तद्भव हो जाएगा, ठीक है। तैल का तेल हो जाता है और पौत्र का पोता हो जाता है, ठीक, ये ध्यान देना है। तद्भव नहीं है मतलब तत्सम है। दांत का दंत, दांत तद्भव है। आशा, आंख, कान, आशा हो जाएगा तत्सम, ठीक है दोस्तों, मतलब तद्भव नहीं है तो तत्सम हो जाएगा आशा, आशा हो जाएगा तत्सम। आशा का तद्भव क्या होता है? आस होता है। हम लोग गाना नहीं सुने हैं कि देर हुई आने में तुमको, शुक्र है फिर भी आए तो, आस ने दिल का साथ न छोड़ा वैसे हम घबराए तो। मतलब आस क्या है दोस्तों? आस का मतलब आशा होता है, आस मतलब तद्भव है और इसका तत्सम क्या होता है? आशा। गानों का भी प्रयोग इसमें होता है, गाने भी हमको बहुत सारी चीजें बताते हैं, टॉपिक से ही चीजें उदाहरण मिलेंगे। जैसे मैथिली शरण गुप्त कहते हैं कि केवल मनोरंजन न कवि का कर्म होना चाहिए, उसमें उचित उपदेश का भी मर्म होना चाहिए। तो दोस्तों उसमें उचित उपदेश होना चाहिए, मनोरंजन में भी उपदेश होना चाहिए। तो ये जो मनोरंजन है उसमें उपदेश होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। अब देख लेते हैं, रेखा बहुत ही सुंदर लड़की में है, विशेषण कौन सा है? बहुत ही सुंदर, सुंदर कैसा है? सुंदर विशेषण है और सुंदर गुणवाचक विशेषण है दोस्तों, ठीक। ये हो गया। हर एक शब्द में विशेषण है, हर एक मतलब प्रत्येक, तो इसका क्या हो जाएगा? प्रत्येक बोधक विशेषण हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशेषण को पहचानना है, परिचय, निषिद्ध, विज्ञान, मर्म। दोस्तों मर्म इसमें संज्ञा है, ठीक है, विज्ञान भी संज्ञा है, परिचय भी संज्ञा है दोस्तों। निषिद्ध इसमें विशेषण हो जाएगा, निषिद्ध का उल्टा कहता है विहित होता है दोस्तों, ठीक, ये ध्यान दीजिएगा। कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? विशेषण नहीं है, अभी देखें दोस्तों, निषिद्ध तो विशेषण है, ये तो होगा नहीं। भयभीत विशेषण है, निषिद्ध विशेषण है, मेधावी विशेषण है। तो भाव विशेषण नहीं दोस्तों, भाव संज्ञा है। जब भी विशेषण में आपको विशेषण पता करना हो, एक शब्द, जैसे विशेषण में एक शब्द जोड़ दीजिए, जैसे मेधावी, मेधावी कौन? मेधावी छात्र, छात्र कैसा है? मेधावी है, है कि नहीं? भयभीत कौन? मैं भयभीत नहीं, भयभीत कोई है, मतलब मैं भयभीत या कोई भी भयभीत, भयभीत है वो, ठीक है। लिखित में से कौन सा शब्द पुत्री का पर्यायवाची नहीं है? पुत्री का पर्यायवाची तनया होता है, सुता होता है, दुहिता, दौहित्र नहीं है दोस्तों, दौहित्र नाती का होता है, ठीक है। दुहिता, दुहिता का मतलब ही पुत्री के रूप में आता है। दुहिता का मतलब एक और चीज होता है, दूध दुहने वाली स्त्री। अब इसके संदर्भ में भी एक सूरदास की पंक्तियां आ जाती हैं, धेनु दुहत अतही रति बाढ़ी, एक धार दोहन पहुंचावत और एक धार जहां प्यारी ठाड़ी। मतलब ये जो है कृष्ण और राधा के बचपन के प्रेम का श्रृंगार रस के भाव का वर्णन करता है। मतलब धेनु दुहत अतही रति बाढ़ी, मतलब कृष्ण जी धेनु को दुह रहे हैं और बगल में राधा खड़ी हैं, मतलब धेनु दुहत अतही रति बाढ़ी, धेनु को दुहते समय मन में असीम रति का भाव आ रहा है। रति मतलब क्या होता है दोस्तों? रति का मतलब प्रेम होता है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये भी कह रहे हैं कोई भी चीज आपको बताएंगे तो एक्स्ट्रा टॉपिक से नहीं बताएंगे दोस्तों, ठीक है। तो धेनु दुहत अतही रति बाढ़ी, एक धार दोहनी पहुंचा। दोहनी का मतलब होता है बर्तन जिसमें दूध लिया जाता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। एक धार दोहनी पहुंचावत और एक धार जहां प्यारी ठाड़ी, मतलब जहां पर राधा खड़ी है और एक धार वहां पर जा रहा है दोस्तों, मतलब उनके मुख पर पूरा दूध ही दूध हुआ जा रहा है दोस्तों। और फिर इसके बाद सूरदास कहते हैं, मोहन करते धार चलति पै, मोहन करते धार चलति पै, मोहन मुख अति ही रति बाढ़ी, मतलब जो दूध राधा के मुख पर पड़ता है उससे मोहिनी की मुख की रति, मोहिनी के मुख की सुंदरता और बढ़ जाती है दोस्तों। ये था। तो दोस्तों इसमें कितने सारे शब्द हम आप, आपको बता दिए जो कि तत्सम तद्भव में पूछेगा दोस्तों, पूछ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अगला देखते हैं घर का पर्यायवाची दोस्तों। घर का पर्यायवाची शब्द है वलय, घेरा, मंडल, गेह, है कि नहीं? गेह शब्द जो है घर का पर्यायवाची है दोस्तों, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, सुधांशु है, सारंग मयंक, सरोज नहीं है, सरोज कमल का पर्यायवाची है दोस्तों, ठीक है। आदि का विलोम, आदि का अंत होता है विलोम, ठीक, डी हो जाएगा। अनुलोम शब्द का विलोम क्या होता है दोस्तों? अनुलोम का प्रतिलोम होता है, ठीक। चालीसवां का अश्लील शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अश्लील का श्लील हो जाता है दोस्तों, ठीक है। चालीस का ए हो जाएगा, ठीक, ये ध्यान देना है। इकतालीस का अनुरूप का विलोम क्या हो जाएगा? अनुरूप का प्रतिरूप हो जाता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। कौन सा वाक्य शुद्ध? मैं गाने की कसरत करता हूं, मैं गाने का शौक कर रहा हूं, मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं, मैं गाने का व्यायाम कर रहा हूं, तो मैं गाने का अभ्यास कर रहा हूं दोस्तों, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब अगला शुद्ध वाक्य का चयन करना, गोपाल आटा पिसवाने गया है, एक कमल के फूल की माला ले आओ, यहाँ सर्वोत्कृष्ट कैंसर की चिकित्सा होती है। तो दोस्तों इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा, परमात्मा के अनेक नाम है दोस्तों, ठीक है, ये देख लेंगे। शुद्ध वाक्य कौन सा है, अब इसमें चयन करना। बंदर की पूंछ होती है, उसकी बेटी हुई है, उसकी बेटी हुई है, राम को लड़का हुआ है, ये थोड़ी ना सही होगा, है कि नहीं? राम को लड़का कहाँ से हो जाएगा? मर्द की दाढ़ी होती है, ये भी गलत हो जाएगा। मर्द की दाढ़ी मतलब दाढ़ी बाल होता है, ये दाढ़ी का, दाढ़ी तो सबकी होती है, लड़कियों की भी दाढ़ी होती है, लेकिन दाढ़ी के बाल आते हैं, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दें। बंदर के पूंछ होती है, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, बंदर के पूंछ होती है दोस्तों, ठीक है। अब दिए गए विकल्पों में शुद्ध वाक्य है, यह काम मैं आसानी के साथ कर सकता हूँ। आसानी कोई व्यक्ति है क्या कि आसानी के साथ कर सकता हूँ? यह काम मैं आसानी सहित कर सकता हूँ, यह काम मैं आसानी से कर सकता हूँ, यह काम मैं आसानी पूर्वक कर सकता हूँ। इसमें शुद्ध वाक्य हो जाएगा, यह काम मैं आसानी से कर सकता हूँ, ठीक है दोस्तों, ये हो जाएगा सी ऑप्शन। जो धरती फोड़ कर जन्मता हो उद्भिज कहलाता है दोस्तों, ठीक है, इसका बी ऑप्शन से। उपत्यका का मतलब क्या होता है दोस्तों? पर्वत के पास की भूमि उपत्यका कहलाती है। स्वयंभू का मतलब जो स्वयं से उत्पन्न हुआ, यहां पर ध्यान देना स्वयंभू और उद्भिज में, ठीक है, स्वयंभू का मतलब जो स्वयं से उत्पन्न हुआ हो और उद्भिज का मतलब जो धरती फोड़ कर जन्मता हो, और उपत्यका का मतलब क्या होता है दोस्तों? पर्वत के पास वाली भूमि। और उत्क्षिप्त का मतलब क्या होता है? फेंक, फेंकी हुई चीज, ठीक है, उत्क्षिप्त कहलाती है, ठीक। जंगल में लगने वाली आग कहलाती है दावानल कहलाती है दोस्तों, ठीक है, दावानल। जठराग्नि का मतलब, जठराग्नि मतलब जो पेट के भीतर आग लगती है, मतलब पेट के भीतर जब हम लोग खाना खाते हैं, इसीलिए कहा जाता है खाना खाने के बाद जस्ट पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि खाना खाने के बाद अंदर क्रियाएं चलती हैं, गरम गरम गैसें निकलती हैं, ठीक है, वो खाना को पचाती हैं, एसिडिक होती हैं, वो खाने को पचाती हैं। अगर हम ठंडा पानी पी लेंगे तो क्या हो जाता है, खाना पच नहीं पाता। और कुछ लोग तो खाने के साथ कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, है कि नहीं? जैसे हम लोग पानी पीते हैं कुछ लोग, वैसे वो कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, ऐसे ही हमारे मित्र हैं दो, ठीक है, वो भी ऐसे ही करते हैं, ठीक। तो बड़वानल का मतलब क्या होता है दोस्तों? समुद्र में लगने वाली आग हो गई, ठीक है, ये ध्यान देना है। किसी तथ्य को जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु कहलाता है दोस्तों, ठीक है, ये ऑप्शन हो जाएगा।
पीछे चलने वाला दोस्तों अनुगत कहलाता है, ठीक है। पनही, पनही का मतलब होता है आवत जात पनहिया टूटी बिसर गयो हरिनाम का मतलब उपाना हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। जाके देखे दुख लागत है ताके करण करो प्रणाम, आवत जात पनहिया टूटी बिसर गयो हरिनाम। तो दोस्तों हिंदी के भी दोहे, श्लोक और ये सारी चीज़ें याद करने से कविताएं बहुत सारे तद्भव तत्सम, बहुत सारी पर्यायवाचियां भी याद हो जाती हैं दोस्तों, ठीक है। तो पनही का क्या हो जाएगा? उपाना। पनही का मतलब चप्पल, जूता, ये भी होता है, ये सब होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम नहीं है दोस्तों? तत्सम नहीं है। उष्ट, कफोड़ी, लखपति, लशुन। हमारे ख्याल से लखपति नहीं होगा, ठीक। लखपति का दोस्तों लक्ष्यपति होता है कि नहीं, लाख लक्षपति होता है, तो ये तद्भव शब्द है, ठीक है, ये ध्यान देना है। तो इसका लखपति होगा, ठीक है। उष्ट का मतलब ऊंट होता है, लहसुन लहसुन हो जाएगा, और जो कफोड़ी होता है, और जो कफोड़ी होता है, कफोड़ी का कोहनी होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना। तत्सम शब्द का चयन करना है। तत्सम तीता अटारी निकृष्ट गहरा, तो तत्सम निकृष्ट हो जाता है दोस्तों, ठीक है, ये हो जाएगा। तीता का तत्सम तिक्त हो जाता है और गहरा का गंभीर हो जाता है और अटारी का अट्टालिका हो जाता है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। तत्सम शब्द छांटना है, तत्सम इसमें हो जाएगा गोपाल घर कपूत सूत, इसमें गोपाल हो जाएगा, गोपाल ए हो जाएगा। घर का गृह होता है, कपूत का कुपुत्र, सूत का सूत्र होता है, ठीक, ये हो जाएगा। विशेषण बताना है, क्षम्य, फेन, शिक्षा, भ्रम, ये सारी संज्ञाएं हैं। क्षम्य क्या है दोस्तों? विशेषण है, ठीक। खगेश का पर्यायवाची होता है हरियान होता है दोस्तों, गरुड़ होता है, ठीक। सौदामिनी का पर्यायवाची होता है विद्युत। सौदामिनी संधि सा सुंदर क्षण भर रहा उजाला में, है कि नहीं। जीवन तेरा क्षुद्र अंश है, व्यक्त नील घनमाला में, सौदामिनी संधि सा सुंदर क्षण भर रहा उजाला में। जयशंकर प्रसाद की कामायनी में रचित कविता है। जब मनु को जीवन का, जीवन के क्षणिक होने का एहसास होता है, जब वो पर्वत के हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छां, एक पुरुष भीगे नैनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह। जब वो भीगे नैनों से प्रलय प्रवाह देख रहे थे हिमगिरी के ऊपर चोटी पर बैठकर, तब उन्हें जीवन के आंशिकता का भाव आता है, उत्पन्न होता है दोस्तों। तो सौदामिनी का मतलब होता है विद्युत, बिजली, दामिनी, है कि नहीं। कौन सा शब्द अहि का पर्यायवाची नहीं है? अहि का मतलब सांप होता है दोस्तों, है कि नहीं। तो उरग, फणी, व्याल है, पारावर नहीं है दोस्तों, ठीक है। पारावर दोस्तों समुद्र का पर्यायवाची है, ठीक है। ये दिन कल्प वृक्ष दोस्तों, कल्प वृक्ष किसका पर्यायवाची है? पारिजात, कल्पतरु, देव वृक्ष, उपर्युक्त सभी का पर्यायवाची है, ठीक है, ध्यान देना है। गिलास में थोड़ा, गिलास, ये खुद ही गलत लिखा है, गिलास हो है, गिलास में थोड़ा दूध है, वाक्य में रेखांकित शब्द विशेषण किस भेद के अंतर्गत है? थोड़ा, थोड़ा का मतलब परिमाण, संख्या तो बता नहीं रहे, दो चार चार छह, परिमाण बता रहा, संकेत भी नहीं दे रहा, गुण भी नहीं, तो परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा। उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, ठीक है दोस्तों। तो उसे धीरे धीरे लिखने की आदत है, तो धीरे धीरे लिखने की, धीरे धीरे उसकी क्या आदत है? लिखने की आदत है। और लिखना क्या है? लिखना क्या एक क्रिया है, और क्रिया की विशेषता क्या बता रहा है? धीरे धीरे, तो क्रिया की विशेषता जो बताता है क्रिया विशेषण होता है दोस्तों। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दें। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने 60 क्वेश्चन पूरे के पूरे हिंदी के हम लोगों ने देख लिए हैं दोस्तों। इसी तरीके से हम लोग और Practice Set लाते रहेंगे दोस्तों। दोस्तों रिवाइज करिएगा, बिना रिवाइज किए सिलेक्शन नहीं होगा दोस्तों, मानिए बात को, रिवाइज करते रहिए, मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करते रहिए, एमसीक्यूज लगाते रहिए, थ्योरी जो है उसको मल्टीपल टाइम्स रिवीजन करते रहिए, जैसे हम बताए हैं उसी तरीके से रिवाइज करते रहिए। जैसे आगे आप पढ़ते हैं, अगर पीछे की कुछ चीजें मिले तुरंत उसको रिलेट करिए दोस्तों एक दूसरे से, तब कंफ्यूजन दूर होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ उम्मीद है कि सेशन आपको पसंद आया होगा दोस्तों। सेशन को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। इसी के साथ सेशन समाप्त किया जाता है। जय हिंद, जय भारत।